नमस्कार, जय जिनेंद्र, जय श्री महाकाल। स्वागत है आप सभी का मेरे इस वीडियो में, जहां पर हम बातचीत करेंगे stock market की। stock market की परसों यानी मंडे की रणनीतियों के ऊपर डिस्कशन करने के पहले हमने आज के लिए क्या रणनीतियां बनाई थी, क्या निफ्टी के, बैंक निफ्टी के सपोर्ट रेजिस्टेंस थे, क्या थे हमारे मैजिकल लेवल्स, कौन से स्टॉक्स हमारे कैरी होके आ रहे थे अभी तक, कौन से स्टॉक्स में आज बाय सेल रिकमेंड किया था, कहां पर प्रॉफिट हुआ, कहां पर लॉस हुआ, उसका एक पोस्टमार्टम करेंगे। और फिर अट्ठाईस तारीख के लिए निफ्टी बैंक निफ्टी के क्या सपोर्ट रेजिस्टेंस होंगे, क्या मैजिकल फिगर्स में बदलाव है, कौन से स्टॉक्स में बाय सेल किया जा सकता है, उसका डिस्कशन करेंगे। निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल्स के आधार पर और स्टॉक स्पेसिफिक की रणनीतियों के आधार पर भी आप लोग कॉल ऑप्शंस की स्ट्रेटेजी बना सकते हैं। पहली चीज। दूसरी चीज, nse का जो भी जो भी रणनीति होता है अपने इंटेलिसिस की तरफ से, वो nse इक्विटीज होते हैं, तो बाय करके आप उसको जब तक उसका स्टॉप लॉस टारगेट नहीं होता तब तक होल्ड कर सकते हैं। और अगर सेल कॉल है तो बाय डिफॉल्ट आप लोगों को इंट्राडे काटना होता है। चलिए पहले तो अपन बात करते हैं स्टॉक स्पेसिफिक में स्टॉक स्पेसिफिक की, जो हमारे पास होल्डिंग पर चले आ रहे थे। पिछले पंद्रह बीस दिनों से बहुत ड्रामेटिक बाजार चल रहा था, दो सौ तीन सौ पॉइंट ऊपर, दो सौ तीन सौ पॉइंट ऊपर। कल के पहले जब क्रैश आया था उसके पहले पंद्रह दिनों से लगभग लगभग हम लोग इंट्राडे पोजीशन, यानी जो पोजीशन चाहे बाय के कॉल हो चाहे सेल के कॉल हो, क्योंकि कॉन्फिडेंस नहीं दे रहा था बाजार, यूजुअली एंड करके जाते थे पोजीशन को। लेकिन परसों यानी कल के पहले जो दिन गया जिसमें हम लोगों ने जो रणनीतियां बनाई थी, उस दिन मार्केट क्लोज होते होते सारे कॉल एग्जीक्यूट हो गए। यानी कि ड्यूरिंग the market और लास्ट हाफ एन आवर और एक एक घंटे के आसपास वो कॉल एक्टिवेट हुए थे, इसीलिए वो रह गए और रह गए तो पूरे रह ही गए थे। तो अल्टीमेटली सारे स्टॉप लॉस के नीचे खुले थे। तो मैंने पब्लिक Telegram चैनल पे मैसेज डाला था कि इसको होल्ड रखिए, एग्जिट मैं करवा दूंगा। तो आज मोटा माटी सबको एग्जिट किया। ओवरऑल अगर मंथली परफॉर्मेंस देखा जाए तो हम नो प्रॉफिट नो लॉस पे बैठे हैं, यानी जितना कमाया था वो इन स्टॉक्स ने लेके चले गया। जो हमारे पास होल्डिंग पे था तेईस तारीख का, तेईस तारीख का सन फार्मा होल्ड पर था एट फोर्टी वन का, एट थर्टी वन पे उसका एग्जिट करवाया, तो यहाँ पर मोटा माटी one point one nine percent के आसपास नुकसान बुक किया। दूसरा स्टॉक था हमारे पास होल्डिंग पर रिलायंस इंडस्ट्री। रिलायंस इंडस्ट्री हमारे पास टू थ्री सेवन सिक्स का बाय था। कल तो बहुत नीचे चला गया था बाजार और लकीली आज गैप अप ओपनिंग हो गई। ट्वेंटी थ्री हंड्रेड के आसपास इसका एग्जिट करवाया, तो यहाँ पर आप लोगों को तीन टके के आसपास, सवा तीन टके के आसपास का नुकसान हुआ होगा। तीसरा stock H D F C bank था, पंद्रह सौ एक रुपए का बाय था, चौदह सौ इक्यावन रुपए में इसकी भी एग्जिट करवाई, तो यहाँ पर भी अनदर थ्री परसेंट के आसपास नुकसान बुक हुआ। चौथा स्टॉक, अच्छा ये तीन ही स्टॉक थे हमारे, तो मोटा माटी अगर देखा जाए तो पाँच साढ़े पाँच परसेंट के आसपास हमने नुकसान बुक किया अपनी ओवरऑल कैपिटल का।
तीन कॉल थे ओवरऑल, चार कॉल हमारी कैपिटल के हिसाब से हम एलोकेट करते हैं। तीन कॉल थे तो तीन कॉल का लॉ तीन कॉल के लॉस को अगर चार कॉल के प्रपोर्शन में बांट दिया जाए तो पाँच साढ़े पाँच परसेंट के आसपास आता है। जो कमाया था वही गया। इतने बड़े क्रैश में कहीं कैपिटल का नुकसान नहीं हुआ है, वो सबसे बेस्ट पार्ट है। आज के लिए जो कॉल आज आज के लिए जो कॉल्स लिए थे उसका उसकी बातचीत करता हूँ। आई I T C को सेल करने कहा था दो सौ दस के आसपास, two one zero point fifty five का लो पोस्ट किया है और two one four point ten का स्टॉप लॉस था। Two one zero point fifty five का लो पोस्ट हुआ तो इवेंचुअली इंटेलिसिस के रूल के हिसाब से अगर कोई अगर कोई स्टॉक स्क्रिप्ट स्टॉप लॉस के आसपास खुल जाए या फिर टारगेट पे खुल जाए तो उसका एग्जीक्यूशन नहीं करते हैं, तो इसको कहीं रिकॉर्ड नहीं किया है। दूसरा स्टॉक था इंडसइंड बैंक, एट एटी सिक्स के आसपास सेल करना था, एट नाइंटी फोर टेन का स्टॉप लॉस था, एट नाइंटी फाइव का ही इसका लो पोस्ट हुआ है। तो लकीली यहाँ पर भी एग्जीक्यूशन नहीं हुआ और ना ही कुछ रिकॉर्ड करना पड़ा। तीसरा स्टॉक लिया था हमने जील जी इंटरटेनमेंट, टू थर्टी सेवन के आसपास सेल करना था, टू फोर्टी पॉइंट टेन का स्टॉप लॉस था, टू वन फोर के टारगेट एक्सपेक्ट कर रहे थे, two thirty nine zero five का हाई पोस्ट किया है, two twenty seven one five का लो पोस्ट किया है और two thirty one thirty five के आसपास की इसकी क्लोजिंग आई है। तो यहाँ पर हम लोगों ने कुछ डेढ़ परसेंट के आसपास का नुकसान प्रॉफिट किया है, दो ढाई परसेंट के आसपास। तो ये एक थोड़ा सा मैनेज किया हमारे को आज। चौथा स्टॉक था हमारा कोल इंडिया, वन फिफ्टी फोर के आसपास सेल करना था, वन फिफ्टी एट टेन का स्टॉप लॉस था, वन फोर्टी एट फिफ्टी के टारगेट एक्सपेक्ट कर रहे थे, one fifty two twenty five का हाई पोस्ट किया, लो पोस्ट किया, वन सिक्सटी फोर नाइंटी का इसने हाई पोस्ट किया, one sixty three forty five के आसपास की इसकी क्लोजिंग गई। यहाँ पर ढाई परसेंट के आसपास का नुकसान हुआ। तो इवेंचुअली जील में जो कमाया था वो कोल इंडिया ने लेके चला गया, घर से कुछ भी नहीं गया। चलिए बात करता हूँ कल की कौन सी रणनीतियां नजर आ रही है। कल बाय करेंगे सन फार्मा, आज इसलिए कटवाया ताकि थोड़ा सस्ता और बाय करने के लिए मिले। और आज जब मैं इंडेक्स की रणनीति का डिस्कशन करूंगा तब ये भी बताऊंगा कि two hundred days moving moving average का क्या प्रोपोगंडा था, हो रहा था बाजार में, सोशल मीडिया में, टेलीविजन में, और उस उसका उसको आगे बाजार कैसे सस्टेन करेगा या फिर कैसे रिएक्ट कर सकता है। कल के लिए पहला स्टॉक होगा सन फार्मा, eight one nine fifty eight twenty two के आसपास बाय करेंगे, एट जीरो टू नाइनटी का स्टॉप लॉस, एट सिक्सटी फाइव के टारगेट। दूसरा स्टॉक होगा हमारा S B I bank, four seventy one four seventy two के आसपास बाय करेंगे, फोर सिक्सटी सेवन नाइनटी का छोटा सा स्टॉप लॉस, फोर नाइनटी तक के टारगेट। तीसरा स्टॉक होगा हमारा Bharti Airtel, six eighty six eighty two के आसपास बाय करेंगे, सिक्स सिक्सटी एट का strict stop loss, seven zero two के टारगेट। चौथा स्टॉक होगा हमारा Mahindra and Mahindra, seven eighty nine fifty seven ninety two की रेंज में बाय करेंगे, सेवन सेवेंटी फोर फोर्टी का स्टॉप लॉस, एट वन six के टारगेट। ये होंगे हमारे कल के लिए चार स्टॉक्स।